नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jenny education पे। मैं हूं आपका होस्ट pharmacist vikas. दोस्तों, अगर आपको भी पेट से जुड़ी समस्या है, पेट में खाना नहीं पचता है, पाचन शक्ति कमजोर हो गई है, जो भी आप खाते हो वो पेट में पड़ा पड़ा सड़ने लगता है, पेट में गैस हो जाती है, एसिडिटी हो जाती है और भूख भी कम लगती है, कुछ भी खाते हो वो पचता नहीं है, पेट में कब्ज हो जाती है, पेट फूला फूला रहता है, गैस हो जाती है, तो इन सारी समस्या को खत्म करने वाले ऐसी पावरफुल सिरप के बारे में हम बात करेंगे, जिस सिरप का नाम है zandu pancharishta syrup. इस zandu pancharishta syrup के बारे में हम पूरी डिटेल से बात करेंगे, कौन लोग ये सिरप यूज़ कर सकते हैं, इसके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं और कैसे और कब ये सिरप लेनी चाहिए, कितनी लेनी चाहिए, सारा कुछ आज इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे। और मेडिकल स्टोर पर ये कितने की एमआरपी में मिल जाती है, कौन-कौन सी स्ट्रेंथ में ये मिल जाती है, सारा कुछ आज इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे। सो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखेगा, बहुत अच्छी जानकारी आपको मिलेगी। साथ ही दोस्तों, चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। चलिए बात करते हैं zandu pancharishta syrup के बारे में। zandu pancharishta syrup एक प्रकार का आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो कि digestive system से जुड़ी जो भी समस्या है, पेट से जुड़ी जो भी समस्या होती है, उन सारी समस्या को ये खत्म कर देता है। जब भी पाचन शक्ति कमज़ोर हो जाती है, खाना नहीं पचता है, पेट में गैस एसिडिटी हो जाती है, तो इस समस्या को ठीक करने के लिए जो सिरप है zandu pancharishta syrup, ये यूज की जाती है। इसके बारे में हम आगे बात करें तो कौन-कौन सी जड़ी बूटियाँ इसके अंदर मिलाई गई है उनके बारे में भी हम जानेंगे और कौन लोग इसका उपयोग कर सकते हैं वो भी इस वीडियो में हम जानेंगे। बात करते हैं मेडिकल स्टोर पर ये कितने की एमआरपी में मिल जाती है। तो ये जो अ, सिरप है दोस्तों, ये तीन प्रकार की बॉटल में आती है। एक होती है 200 एम एल की बोतल, दूसरी 450 एम एल और तीसरी 650 एम एल की। तो तीनों के बारे में हम जानेंगे कितने की एमआरपी में ये मिल जाती है। तो जो 200 एम एल की बॉटल है ये 70 से 80 रुपए के बीच में मिल जाती है, 70 से 80 की एमआरपी में ये मिल जाती है। इसके अलावा जो 450 एम एल की बॉटल है ये आपको 135 से 150 रुपए की एमआरपी में मिल जाता है। इस रेंज में आपको ये मिल जाएगा डिस्काउंट प्राइस में। इसके अलावा जो तीसरी बॉटल आती है 650 एम एल की, ये आपको मिल जाती है 170 से 200 रुपये की एमआरपी में मिल जाती है, डिस्काउंट प्राइस में ये मिल जाती है। बात करते हैं इसकी मैन्युफैक्चरिंग के बारे में, कौन मैन्युफैक्चर करता है इसको, तो इमामी लिमिटेड इसको मैन्युफैक्चर करती है। झंडू पंचारिष्ट इसका ब्रांड नेम है जो कि मेडिकल स्टोर पर यह मिल जाता है। बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में, कौन लोग ये सिरप यूज़ कर सकते हैं। तो पहला, जिनके पेट में कब्ज एसिडिटी रहती है, खाना नहीं पचता है, पेट में पड़ा पड़ा सड़ने लगता है, उसकी वजह से पेट में गैस एसिडिटी हो जाती है, तो उन लोगों के लिए सिरप यूज़ की जाती है। और यूज़ करने के बाद में जो खाना है वो पचने लग जाता है और गेट जो पेट में गैस और एसिडिटी बन रही है वो एसिडिटी भी खत्म हो जाती है। इसके अलावा जिन लोगों को लगातार पेट में गैस बनती है, एसिडिटी रहती है, पेट फूला फूला रहता है, तो उन लोगों के लिए भी ये जो सिरप है यूज़ की जाती है।
इसके अलावा जिन लोगों को भूख कम लगती है, भूख कम इसलिए लगती है क्योंकि जब खाना ही नहीं पचेगा तो खाना नहीं पचने की वजह से पेट में पड़ा पड़ा वो सड़ने लगेगा, आगे नहीं बढ़ेगा और उसकी वजह से गैस और एसिडिटी बनने लगेगी। और जब खाना अंदर ही पड़ा पड़ा सड़ने लगेगा तो उसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें हो सकती है, बहुत सारी बीमारियों का खतरा बना रहता है। तो जब ये सिरप यूज़ करते हैं तो उसकी वजह से जो खाना है वो जल्दी ही पचेगा, ये पाचन शक्ति को बढ़ा देती है, उसकी वजह से खाना जल्दी ही पच जाता है और आपको भूख भी लगने लगती है। इसके अलावा इसका उपयोग उन लोगों के लिए किया जाता है जिनका पाचन सिस्टम जो है बहुत कमज़ोर हो गया है, जो भी खाते हैं वो पचता नहीं है। तो पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए, पाचन सिस्टम को मजबूत करने के लिए सिरप यूज़ की जाती है। इसके अलावा जिन लोगों को पेट में दर्द रहता है, पेट में गैस एसिडिटी की वजह से, उन लोगों के लिए भी ये सिरप यूज़ की जाती है। ऑल ओवर अगर हम बात करें दोस्तों तो जब भी पेट से जुड़ी कोई भी समस्या होती है, जैसे कि पेट में गैस, एसिडिटी, पेट फूलना, खाना नहीं पचना, पाचन शक्ति कमज़ोर हो जाना, इन सारी समस्याओं के इलाज में जो सिरप है यूज़ की जाती है। अब बात करते हैं इसके अंदर कौन कौन सी जड़ी बूटियाँ मिलाई गई है। तो इसके अंदर लगभग लगभग 35 आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ मिलाई गई है। कुछ ऐसी मुख्य जड़ी बूटियाँ हैं उनके बारे में हम बात करें तो इसके अंदर त्रिफला, लौंग, अजवाइन, द्राक्ष और घृत कुमारी, ये कुछ मुख्य जड़ी बूटियाँ हैं जो इसके अंदर मिलाई गई है, जिसकी वजह से ये आपके पाचन शक्ति को बढ़ाती है, पाचन शक्ति को मजबूत करती है, पेट में गैस एसिडिटी को ये कम करती है, भूख बढ़ाती है। अब बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में, कितनी और कैसे ये सिरप लेनी होती है। तो झंडू पंचारिष्ट जो सिरप है दोस्तों, इसका उपयोग सुबह शाम किया जाता है। लगभग लगभग दो चम्मच zandu pancharishta syrup लेनी है, जिसमें 30 एम एल आ जाती है। तो 30 एम एल zandu pancharishta syrup को लगभग इक्वल क्वांटिटी में पानी के साथ में इसको मिलाना है। जैसे कि 30 एम एल आपने झंडू पंचारिष्ट ले लिया तो 30 एम एल आपको पानी लेना है, उसके साथ में मिक्स करके आप इसको सुबह शाम ले सकते हो। एक बार सुबह खाना खाने के बाद में और एक बार शाम को खाना खाने के बाद में, दो टाइम इस सिरप का यूज़ किया जा सकता है। और इसका उपयोग लगभग लगभग एक महीने तक किया जाता है, क्योंकि ये एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है। तो दो तीन दिन अगर आप यूज़ करोगे तो कोई रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। लगभग लगभग जो आयुर्वेदिक मेडिसिन होती है उनका एक महीने तक यूज़ किया जाता है। और छोटे बच्चों को ये सिरप बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है, बिल्कुल उपयोग नहीं करनी है उनको, ये छोटे बच्चों को नहीं देनी है। ये जो सिरप है दोस्तों सिर्फ अडल्ट पेशेंट के लिए ही यूज़ की जाती है। बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, क्या-क्या इस साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं इस झंडू पंचारिष्ट के। तो वैसे तो एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है, इसके कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। फिर भी अगर कोई ज़्यादा मात्रा में इस सिरप का यूज़ करता है तो इसकी वजह से क्या हो सकता है कि पेशेंट को नोजिया, वॉमिटिंग हो सकती है, चक्कर आने लग सकते हैं। तो ये कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हैं, अगर ज़्यादा मात्रा में यूज़ करोगे तो, तो ही देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो में जाना हमने दोस्तों zandu pancharishta syrup के बारे में, जो कि पेट की समस्या को दूर करती है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसी ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। धन्यवाद, मिलते एक नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए जैनी एजुकेशन यूट्यूब चैनल।